इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Flagof टैबलेट मूत्रमार्ग में संक्रमण का प्रभावी इलाज करता है। यह माइक्रो ऑर्गेनिज्म के विकास को रोककर संक्रमण का इलाज करता है। यह पेशाब और संक्रमण से संबंधित दर्द और परेशानी के लिए तुरंत या अनियंत्रित पेशाब को नियंत्रित करने के लिए इंटरनल मसल्स को आराम देता है। Flagof टैबलेट एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभाव सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। इसे बताए गए Dose से अधिक न लें क्योंकि इसकी ओवरडोज आपके शरीर पर नुकसानदायक असर कर सकती है। अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंत लें। यदि आप बेहतर महसूस करते हैं तब भी पूरी तरह से रिकवरी के लिए इलाज पूरा करें। इस दवा से मिचली आना, उल्टी, पेट में दर्द, भूख न लगना, सिर दर्द आदि जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ऐसे किसी भी साइड इफ़ेक्ट को दूर करने के लिए सलाह दी जाती है कि पोषक संतुलित आहार खाएं और खूब सारा तरल पदार्थ पिएं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट बढ़ जाते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको किसी एलर्जिक रिएक्शन यानी कि चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस फूलना आदि का अनुभव होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको अपने लिवर या किडनी में कोई समस्या है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। साथ ही अगर आप किसी स्वास्थ्य स्थिति के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टरों से भी सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं। आमतौर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है, लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रहे हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। अगर आपको इस दवा से ज्ञात एलर्जी है तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए और अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। उपचार के दौरान उचित आराम करने की सलाह दी जाती है ताकि दवा असरदार तरीके से काम कर सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।